हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हो आप? मैं हूं Mamta, Mamta food vlog desi channel में आपका स्वागत है। आज फिर एक नई रेसिपी आपके सामने शेयर कर रही हूं। वो रेसिपी है chai ka masala. Chai ka masala हमने इस तरीके से तैयार किया है, एकदम सीक्रेट तरीके से, जो दो तरीके से हम चाय बना सकते हैं। पहली चाय बनाएंगे हम दूध वाली, फिर बनाएंगे नींबू वाली। जो चाय पिएगा इस चाय का दीवाना हो जाएगा। तो देर किस बात की, रेसिपी शुरू करते हैं।
हाँ, तो आज मैं लेकर आई हूँ जो जो चाय के दीवाने हैं एकदम बढ़िया रेसिपी। होटल में जाकर चाय पीने के लिए मेन्यू में लिखा हुआ होता है कि masala chai. एक आखिर masala chai में ऐसा क्या होता है जो उसकी कीमत इतनी ज़्यादा होती है। तो फ्रेंड्स, जानिए इस चाय का मसाले के बारे में कि आज हम खास ट्रिक के साथ आपके लिए खास मसाला लेके आए हैं कि एकदम ऐसे तरीके से हम बताने वाले हैं कि आप मसाले को एकदम आप होटल और बड़ी-बड़ी रेस्टोरेंट में जाते हैं ना, तो उस चाय को तो आप भूल ही जाओगे। तो चलिए आज मैं आपको लास्ट तक जरूर देखिए वीडियो को, और मैं आपको बताने वाली हूँ कि ये chai ka masala. तो छोटी इलायची मैंने ली है 20 ग्राम, तो क्वांटिटी के हिसाब से हमने chai ka masala लेना है। और काली मिर्च ली है हमने 15 ग्राम, अगर आप उसको कम ज़्यादा भी कर सकते हो। और सूखी अदरक ले ली है मैंने 20 ग्राम, और दालचीनी ली है हमने 10 ग्राम। तो ये सभी मसाला क्वांटिटी के हिसाब से ही लेना है हमें। और बड़ी इलायची 4 से 5 उसके हमने बीज निकाल के लिए हैं, इसको साबुत नहीं डालना है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप जो भी मसाला ले क्वांटिटी के हिसाब से ले तो बहुत ही बढ़िया मसाला बनने वाला है। तो लौंग हमने लिए 5 ग्राम, क्योंकि ये लौंग इतनी ही हमें चाहिए, ज़्यादा हम इसका यूज नहीं कर सकते हैं। तो सभी मसाले को एक साथ हम क्वांटिटी के हिसाब से ही डालना है। और सौंफ ले लिए, जो चाय की जान होती है, हमें खुशबू और digestion दोनों को ही बढ़िया रखती हैं। तो 10 ग्राम हमने सौंफ भी इसमें ऐड कर दिया है। बहुत बढ़िया मसाला हमें रोस्ट करना है और 3 से 4 मिनट ज़्यादा नहीं करना है हमें रोस्ट, कम से कम 3 से 4 मिनट, यानी खुशबू पूरे घर में महक उठे ऐसा हमें मसाला को रोस्ट करना है। ज़्यादा भूनना नहीं है, ज़्यादा भून जाएगा तो मसाला का सारा स्वाद मर जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आप जो मसाला हमें ऐसे खनकदार इसकी आवाज़ आने लगे वैसे ही हमें रोस्ट करना है। तो ठीक है, गैस को कर देते हैं ऑफ। हमारा मसाला हो गया है रेडी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब गैस को ऑफ करने के बाद में हमें जो जो मसाला डालना है वो आपको मैं बताऊंगी लास्ट में। तो इसमें डालना है हमें मुलेठी। मुलेठी हमने 20 ग्राम लिए, इसको भी हमने टुकड़े कर लिए हैं ताकि हमारा मिक्सी जार ख़राब ना हो, ये बहुत ज़्यादा टाइट रहती है, तो ध्यान रहे इसको भी हमें तोड़ के लेना। अब लिया हमने तुलसी के बीज। आपको पता है फ्रेंड्स, तुलसी भी बहुत ही हमारी हेल्थ के लिए अच्छी होती है, चाय की भी जान है ये तुलसी। तो हमने तुलसी के बीज भी इसी में ऐड करने हैं। और साथ ही हम इसमें लेंगे अब ऐड करने वाले हैं 50 ग्राम मिश्री। मिश्री को भी हम लास्ट में लास्ट में डालना है, इसको भी छोटे छोटे टुकड़े करके डालना है क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा टाइट रहती है तो जार हमारा ख़राब होने की संभावना हो सकती है। तो चलिए इसके भी हमने टुकड़े, वो भी गैस ऑफ करने के बाद में, नहीं तो ये चीनी मेल्ट हो जाती है मिश्री। तो गरम, हमें गरम में बिल्कुल भी नहीं डालना है, ठंडा होने के बाद में मसाला को एकदम अच्छे से ठंडा कर लेते हैं और बाद में इसको डालना है। तो साथ में अब ये हमारा मसाला जो है एकदम ठंडा हो गया है। अब इसको हम मिक्सी जार में डालकर इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो चलिए हमारा मसाला अच्छे से ठंडा हो चुका है और मिक्सी जार में डालकर इसको ग्राइंड कर लेंगे। दोस्तों आपको रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए, आपको पता रहे कि मसाला हम कब कब यूज कर रहे हैं, कैसे यूज कर रहे हैं, वरना आपका मसाला जो बना रहे हो वो एकदम ख़राब हो सकता है। तो चलिए अब इसको एक साथ हम डाल के इसको ग्राइंड कर लेते हैं। और ध्यान रहे आप मसाला, एक मसाला की क्वांटिटी होती है उस हिसाब से ही मसाला बनाए, वरना मसाला, ये देखो हमारा मसाला कितना गजब का मसाला बना है, एकदम बढ़िया खुशबूदार, हमारा पूरा घर महक रहा है, पड़ोसी तक आपकी खुशबू चली जाएगी, इतना गजब का मसाला बनने वाला है हमारा चाय का। तो चलिए हमारा मसाला जो हो गया है रेडी। एक कंटेनर कांच का लिया है हमने, उसमें डाल देंगे। आप उसको एयर टाइट कोई भी डिब्बा हो उसमें डालिए, क्योंकि मसाला की जो खुशबू होती है उसको एयर टाइट डब्बे में ही डालने से अच्छी रहती है, स्ट्रॉन्ग, और कम से कम छः महीने तक ये मसाला ख़राब नहीं होगा, गारंटी है हमारी इस मसाले की। तो हमने बहुत ही बढ़िया। अब मैं बताने वाली हूँ आपको चाय बनाकर कि चाय में जो मसाला हम यूज करते हैं किस हिसाब से यूज करना है। तो यही तो है हमारी खास ट्रिक चाय को बनाने के लिए। तो मैंने ले लिया एक गिलास पानी, इसको उबाल आने तक एक छोटी चम्मच इसमें डालेंगे हम चाय पत्ती। चाय पत्ती की भी अच्छे से उबाल ले लेंगे, चाय आपकी कितनी स्ट्रोंग है आप उस हिसाब से ले सकते हो। अब मैंने लिए दो चम्मच चीनी इसमें, क्योंकि हम दो कप चाय बना रहे हैं तो दो कप चीनी बहुत है, अगर कम ज़्यादा कर सकते हो आप अपने हिसाब से मीठा ले सकते हो। तो चलिए हमारी अब एक गिलास हमने दूध लिया है, एक गिलास पानी के हिसाब से एक गिलास दूध ले लिया है। तो मेजरमेंट एकदम परफेक्ट होना चाहिए ना, चाय हमारी अच्छी बननी चाहिए। तो चाय जब भी अच्छी बनेगी जब एकदम मेजरमेंट अच्छा होगा। तो चलिए चाय का भी उबाल आना शुरू हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम एकदम बढ़िया जो हमारे गरम मसाला जो हमने बनाया chai ka masala. chai ka masala हम कब डालना है वो आपको मैं बताने वाली हूँ। तो चाय की अच्छे से उबाल आ जाए, अच्छे से बढ़िया सी हमारी चाय बन जाए, तो लास्ट में हमें डालना है chai ka masala. ये देखिए चाय को अच्छी से उबाल आ चुकी है। लास्ट में हम जो मसाला यूज़ करने वाले हैं वो आपको खास ट्रिक यही है, जो चाय हमारी बन जाए उसके बाद में ये मसाला हमें यूज़ करना है। तो हमने आधी छोटी चम्मच मसाला दो कप में डालना है। आप ज़्यादा अगर लेना पसंद करें तो आप थोड़ी सी मात्रा बढ़ा सकते हैं इसकी।
तो चलिए ये भी हमने मसाला डाल दिया। अब इसको हम सिर्फ एक उबाल आने तक इसको उबालेंगे और हमारी चाय एकदम शानदार खुशबूदार बेहतरीन वाली chai masala हमारी रेडी है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये चाय की खुशबू तो सूंघ कर आपके पड़ोसी भी आपके घर आ जाएंगे और चाय की तारीफ ही तारीफ करने वाले हैं। जो चाय पियेंगे आपकी तारीफ ही तारीफ करते जाएंगे। तो चलिए चाय हमारी बनकर रेडी हो गई है। अब इसको सर्व कर लेते हैं। और चाय की एकदम खुशबूदार जो आपके पूरा घर महक उठेगा ऐसी हमने chai ka masala तैयार किया है। तो फ्रेंड्स चलिए हमने रस के साथ हम तैयार कर लिए हैं चाय दो कप। तो लीजिए आपके लिए हमने चाय एकदम बेहतरीन वाली चाय लेकर आए हैं।
हम बनाएंगे नींबू वाली चाय। नींबू वाली चाय के लिए हमने एक पतीला चढ़ा दिया है। उसके लिए हमने लिया है एक गिलास पानी। एक गिलास पानी को अच्छे से गर्म होने तक वेट करेंगे और दो कप चाय बनाने के लिए एक गिलास बहुत बहुत काफ़ी है। हाँ तो पानी का उबाल आ चुका है। अब इसमें हम चाय पत्ती का यूज करेंगे। वन फोर्थ टी स्पून चाय पत्ती हम इसमें डालेंगे। तो इसका भी उबाल आने तक वेट करेंगे। हाँ तो देखिए चाय पत्ती का पानी उबाल आ चुका है, अच्छे से कलर चेंज हो गए हैं। अब इसमें हम यूज करेंगे जो मसाला हमने तैयार किया है। तो हमने लिए हैं दो कप चाय के लिए वन फोर्थ टी स्पून मसाला। तो ये मसाला हम चाय में यूज करने वाले हैं। इसका भी बहुत बढ़िया टेस्ट और बहुत ही अच्छी स्वादिष्ट चाय बनने वाली है। बहुत जल्द बन के तैयार हो जाती है, दो मिनट में चाय बन जाती है। ये देखिए चाय का मसाला डालने के बाद में कलर चेंज हो चुका है, अच्छे से इसमें आ चुका है उबाल। अब इसमें डालेंगे हम चीनी। हाँ तो चीनी की हमने दो चम्मच लिए, आप इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। ये देखिए, और अब करेंगे हम गैस को ऑफ, क्योंकि नींबू जो है हम लास्ट में यूज़ करने वाले हैं। ऑफ करने ये हमारी नींबू वाली चाय तैयार है, यानी फटाफट सी दो मिनट में ये चाय तैयार हो चुकी है। बहुत जल्द बन जाती है। से बन चुकी है हमारी मसाले वाली चाय, बहुत ही अच्छी, हेल्थ के लिए अच्छी। अब इसमें हम डालेंगे नींबू। नींबू का रस ऊपर से डाल के पियो, बहुत ही हेल्थ के लिए अच्छी होती है और जो वेट लॉस करते हैं उसके लिए तो और भी अच्छी होती हैं। हाँ तो फ्रेंड्स देखिए हमने दो तरह की मसाला वाली चाय तैयार कर ली है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।